क्रिकिट में जब कोई बल्लेबाद शूनने पर आउट हो जाता है तो उसको डख क्यों बोला जाता है तो इसके पीछे की ये कहानी है कि 17 जुलाई 1866 को एक क्रिकिट मैच हो रहा था जिसमें Prince of Wales King Edwards VII जीरो पर आउट हो जाते हैं उसके अगले दिन न्यूस पेपर में ये न्यूस आती है कि Prince of Wales Departed on a Ducks Act to the Pavilion यानि कि बतक के अंडे पर सवार होके वो पविलियन वापस लॉट गए और फिर इस Duck शब्द का इस्तिमाल और भी Newspapers करने लगे और फिर वहाँ से जो ये Terminology थी वो Famous हो गई अब क्रिकिट में भी कई तरीके के Ducks होते हैं जैसे एक होता है Regular Duck, अगर कोई भी Batsman 0 पर आउट हो जाए तो उसको Regular Duck बोलेंगे एक होता है Golden Duck जब Batsman पहली ही Ball पर आउट हो जाए एक होता है Diamond Duck जब Batsman बिना कोई Ball खेले आउट हो जाते हैं 0 पर यानि कि जैसे बिना कोई Ball खेले 0 पर रन आउट हो गए तो उसको Diamond Duck कहा जाएगा फिर आता है Platinum Duck या Royal Duck ये तब कहा जाता है जब Batsman पूरे मैच की पहली Ball पर ही आउट हो जाए इसके लाबा एक और टर्म होता है जिसमें Duck शब्त का इस्तिमाल नहीं किया जाता अगर एक टेस्ट मैच की दोनों पारियों में कोई बेटर 0 पर आउट हो जाए तो उसको क्या कहा जाता है Please do let me know in the comment section